हेलो साथियों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जूनियर असिस्टेंट वैकेंसीज को लेकर के कितनी वैकेंसीज आने वाली है, कब तक आने वाली है। और दोस्तों साथ ही साथ बात करेंगे यहाँ पर जो पिछली भर्ती थी उसमें क्या सिलेबस था, क्या आपको कैसे तैयारी करनी है, क्या क्या आपका सिलेबस रहेगा। दोस्तों सब कुछ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे इस वीडियो में। तो भाई आप लोग सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। UPSSSC के थ्रू ये वैकेंसीज आती है और आपको पता है जो पिछले प्रीवियस ईयर जो वैकेंसीज आई थी पिछले बार की, वो आपको पता है कि देखिए यहाँ पर वो वैकेंसीज़ लगभग बारह बारह सौ बासठ पोस्ट इसमें टोटल पोस्ट थी। और दोस्तों यहाँ देखिए यही पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट का, जो कि 2021 के पेट स्कोर कार्ड दोस्तों पर ये जो है आ, ये एग्ज़ाम कराया गया था conduct. Twelfth intermediate exam in any recognition board with triple S C, मतलब इसमें ट्वेल्थ पास में ट्रिपल एस सी मांगा था, प्लस टाइपिंग था, twenty five W P M English में थर्टी डब्ल्यू पी एम था। तो दोस्तों यहाँ पर ये वैकेंसीज लोगों ने अप्लाई किया था, ठीक है, और अप्लाई करने के बाद इसमें कंप्लीट हुआ। इसके बाद लोग अगली भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं। तो आखिर अगली भर्ती कितने पदों पर आने वाली है, कब तक आने वाली है, इस चीज़ का हम इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को पता है कि जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसीज़ का इंतज़ार यहाँ पर लाखों छात्र कर रहे हैं और उनको बस बेसब्री से इंतज़ार है, उनकी तैयारी मतलब कंप्लीट है और तैयारी भी कर रहे हैं कि भर्ती अब आएगी तो कब आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे कमेंट्स मैंने देखे, मुझे लगा एक वीडियो बनाना चाहिए, मैंने रिसर्च किया। दोस्तों लगभग मैं बताऊँ आपको कि पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार पदों पर भर्ती आने वाली है। जूनियर असिस्टेंट की भर्ती लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ बारह पदों पर आने वाली है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम यह है कि अभी UPSSSC में एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराएगा उसकी एजेंसी का चयन अभी नहीं हो पाया है, ठीक है। उस एजेंसी का चयन नहीं हो पाने की वजह से यहाँ पर दिक्कतों का सामना हुआ है। और सबसे पहली प्राथमिकता यही है कि यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी का चयन प्रक्रिया चल रहा है, जो कि दोस्तों यहाँ पर सितंबर का मंथ आ गया है। इस मंथ के एंड तक आपको एजेंसी की पता, एजेंसी के बारे में पता चल जाएगा कि किसको दिया गया है, ठीक है, एग्ज़ाम कराने को कराने के लिए। बाकी दोस्तों यहाँ पर एग्ज़ाम डेट को लेकर बात करते हैं, आखिर एग्ज़ाम डेट कब तक, इसकी परीक्षा कब तक हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर इसकी परीक्षा जो है ना लगभग नवंबर के एंड तक या फिर दिसंबर के फिफ्टीन दिसंबर तक आपकी परीक्षा की डेट आ सकती है, ठीक है, ठीक है। तो तब तक यहाँ पर नए अध्यक्ष की नियुक्ति चल रही है और आप लोगों को तब तक थोड़ा सा वेट करना होगा, पेशेंस रखना होगा। बाकी इन्फॉर्मेशन जो भी आती रहती है आपको मैं शेयर करता रहूँगा। जितने भी छात्र यहाँ पर जो भी UP UPSSSC के थ्रू तैयारी करते हैं, बहुत लोग कमेंट्स था क्या UPSSSC 2024 पेट के आधार पर होगा कि 23 के पेट के आधार पर होगा। तो मैं बता दूं यहाँ पर कि अभी इस इन चीज़ों में जो पहली जो वेटेज ज़्यादा है 2023 के आधार पर होने का, लेकिन अगर ये गवर्नमेंट के मूड के हिसाब से है, अगर ये गवर्नमेंट चाहेगी तो पेट करा भी सकती है। लेकिन ज़्यादातर जहाँ तक वेटेज जो है जा रहा है, ये 2023 का जो पेट है उसके बेसिस पे ही ये परीक्षा कराई जाएगी। आते हैं सिलेबस पे। ये देखिए, एक घंटा तीस मिनट की अवधि का संयुक्त संयुक्त प्रश्न पत्र है। टोटल वस्तुनिष्ठ प्रकार पैंसठ अंक होते हैं। हिंदी विज्ञान भाग एक, भाग दो, भाग तीन होते हैं, ठीक है। कुल 130 प्रश्नों की संख्या होती है, पैंसठ अंक का होता है। साठ प्रश्न आते हैं हिंदी परिज्ञान और लेखन से। सामान्य बुद्धि परीक्षण आता है, तीस प्रश्नों की संख्या तीस होती है। सामान्य जानकारी चालीस होती है। बगल में अंक दिए गए हैं। यहाँ पर उपयुक्त परीक्षा में निगेटिव ऋणात्मक अंक दिए गए जाने का प्रावधान है, जो सही अंक का पच्चीस प्रतिशत अर्थात वन बाई फोर्थ होता है। पाठ्यक्रम आप देख सकते हैं, यही पाठ्यक्रम है, यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। शैक्षिक अर्हता यहाँ पर इंटरमीडिएट है। प्राप्त अंकों का प्रतिशत साठ प्रतिशत और इससे ऊपर का लोग जो इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। प्रदान किए जाने वाले अंक यहाँ बीस अंक है। स्नातक अवधि यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे थोड़ा सा, टंकण की बात करते हैं। आखिर जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें कितने थर्टी अंक प्रदान किए जाएंगे। खिलाड़ी को अधिकतम पाँच अंक मिलेंगे, ठीक है। लिखित परीक्षा का संबंध है विशेष नोट। दोस्तों ये पुराना सिलेबस के आधार पर दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, पुराना ये सिलेबस है, अभी नया भी वही काम करेगा, कुछ बदला नहीं है, ठीक है। तो आप लोग तैयारी अपनी करते रहिए, बाकी जो भी अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश ज़रूर करेंगे। फ़िलहाल पेट पुराने पेट के हिसाब से भर्ती कराने की प्लानिंग मुझे समझ में आ रही है। बाकी आप लोग बताना कमेंट्स करके क्या 2024 पेट होना चाहिए, क्या उसके बेसिस पर होना चाहिए या फिर पुराने पेट पर होना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लीजिए हिंद, वंदे मातरम।